हे हाय एवरीवन, मैं Namu Malik आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी इस छोटी सी और प्यारी सी क्लास में, जो कि आज हम बात करने वाले हैं ब्रिटिश इंडिया के टाइम पर रहने वाले गवर्नर और गवर्नर जनरल्स के बारे में। क्योंकि वाइसराय यानी कि बच्चा आपका 1858 से लेकर और आपके भारत की आज़ादी तक का टाइम वो हम पार्ट टू में कवर करेंगे, ठीक है। आज हम करने वाले हैं भारत के गवर्नर यानी कि सत्रह सौ सत्तावन से लेकर और आपका कहाँ तक, अट्ठारह सौ अट्ठावन तक का इतिहास, ठीक है। उसमें चाहे वो बंगाल का गवर्नर हो या फिर उसके बाद वो भारत का गवर्नर जनरल बना हो, ये सारी चीजें उनसे जुड़े हुए क्वेश्चंस आपसे कैसे कैसे पूछे जाते हैं, सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, तो उम्मीद है कि आप उसका रिवीजन भी बहुत अच्छे से कर पाओगे, है ना। और मुझे ये भी बताना, थोड़ी सी लंबी हो सकती है, है ना, मुझे ये भी बताना कि इसकी पूरी थ्योरी किस किस को पढ़नी है, है ना। हम पार्ट टू में लेकर आएंगे आपका वाइसराय को, और आज हम पढ़ने वाले हैं बंगाल के गवर्नर या फिर सिंपल कहिए बच्चा गवर्नर और गवर्नर जनरल से जुड़े हुए क्वेश्चन। इसको मैंने छोटा बनाने के लिए एक ही स्लाइड पर आपके उससे जुड़े हुए बहुत सारे क्वेश्चंस और लिखे हुए हैं, तो आप अपने हिसाब से बच्चा उन क्वेश्चंस को बना लेना, ठीक है। अब देखिए, जैसे सबसे पहले आपका क्या है, बंगाल का पहला गवर्नर कौन था। आप सबको पता है कि प्लासी का वॉर होता है सत्रह सौ सत्तावन में, रॉबर्ट क्लाइव या फिर सिंपल कहिए ईस्ट इंडिया कंपनी और आपका सिराजुद्दौला जो कि बंगाल का नवाब था, उनके बीच में उसको वो जीत जाते हैं। कौन? अंग्रेज जीत जाते हैं। उसके बाद से आपके जो अंग्रेज हैं एक तरह से उनका शासन शुरू हो जाता है, पहले आपका बंगाल के आसपास वाले क्षेत्र में और उसके बाद वो पूरे भारत में, आप सबको पता है ज्यादातर हिस्से पे उन्होंने शासन किया है। तो बंगाल का जो प्रथम गवर्नर था, मतलब जो ईस्ट इंडिया कंपनी का हाईएस्ट पोस्ट हुआ करती थी, वो आपका कौन था बच्चा? That is Robert Clive. इसी के बीच में प्लासी का वॉर हुआ था आपका सत्रह सौ सत्तावन में, है ना। बंगाल की विजय के साथ मैंने थोड़ा थोड़ा इसमें यहाँ पर लिखा भी हुआ है आपके लिए। रॉबर्ट क्लाइव ने ही आपका क्या किया था, दायर की सिस्टम जो है वो शुरू किया था। इसका शासनकाल एक साल आगे पीछे आपका बच्चा हो सकता है, तो उसमें टेंशन बिल्कुल मत लेना, है ना। इनका आपसे बहुत कम चांसेस है कि इनके ईयर या टेनोर को पूछा जाए। तो सत्रह सौ सत्तावन से लेकर सत्रह सौ साठ तक, और फिर से ये आता है सत्रह सौ पैंसठ में, ये चीज भी आप ध्यान रखेंगे। तो सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ पैंसठ तक रॉबर्ट क्लाइव पहला बंगाल का गवर्नर आपका बनता है। आगे देखो, रेगुलेटिंग एक्ट आता है, है ना। रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत बंगाल का पहला गवर्नर जनरल किसको नियुक्त किया जाता है? अब देखिए आपका रेगुलेटिंग एक्ट आ जाता है, है ना, सत्रह सौ तिहत्तर वाला रेगुलेटिंग एक्ट, उसमें जो यही पोस्ट सेम की सेम, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी की हाईएस्ट पोस्ट को ही आपका बंगाल के गवर्नर के हटाकर बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। तो भारत में आपका बंगाल का पहला गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग रहा है। इसका आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके शासनकाल में जो जो चीजें हुई हैं यहाँ पे देख लो, ठीक है। वॉरेन हेस्टिंग पहला गवर्नर जनरल था, ये चीज आप ध्यान रखेंगे, है ना। उसके अलावा सत्रह सौ सत्तावन से लेकर सत्रह सौ बहत्तर तक आपका बंगाल का ये क्या रहा है, आपका गवर्नर रहा है। सत्रह सौ तिहत्तर से आपका सत्रह सौ, सॉरी, आपका सत्रह सौ सत्तावन से लेकर सत्रह सौ तक आपका क्या पोस्ट हुआ करती थी? ये पोस्ट है बच्चा, ध्यान रखना, क्योंकि इसका तो खुद का सत्रह सौ बहत्तर के बाद शुरू होता है। ये आपकी पोस्ट जो थी हाईएस्ट पोस्ट आपकी क्या होती थी? बंगाल के गवर्नर की। तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट के तहत इसी पोस्ट को आपका गवर्नर जनरल में बदल दिया जाता है, है ना। यही पद आगे जाके बच्चा ध्यान से सुनना, यही वाला पद आगे जाके आपका किस में चेंज हो जाएगा? भारत के गवर्नर जनरल में चेंज हो जाएगा। कहां से? आपका मैम 1833 के चार्टर एक्ट से। अब बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल बन चुका था, क्योंकि इस टाइम तक ये ऑलमोस्ट बच्चा बहुत बड़े हिस्से पर भारत के क्या कर चुके थे, आपका काबू पा चुके थे, है ना। अब अठारह सौ अट्ठावन के बाद यही पद, एक ही पोस्ट है, उसके बस नाम चेंज हो रहे हैं। अठारह सौ अट्ठावन के बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इनका बुरा हाल एक तरह से किया था, हालांकि इसको वो दबाने में भी सफल हो गए थे, लेकिन अठारह सौ सत्तावन के बाद आप सबको पता है कि आपका ईस्ट इंडिया कंपनी का सारा का सारा जो एक तरह से का ये रूल था वो आपका क्राउन के पास चला गया था, अब क्राउन का शासन था। तो इस पोस्ट को भी, कौन सी पोस्ट को, भारत के गवर्नर जनरल की पोस्ट को भारत के वायसराय में चेंज कर दिया गया, जिसको हम पार्ट टू में पढ़ने वाले हैं। आया समझ में? आ गया होगा, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट आगे की इंफॉर्मेशन है। ओके, इसके अलावा बच्चा वॉरेन हेस्टिंग के बारे में आपको पढ़ना है। सत्रह सौ बहत्तर, कहीं कहीं पर आपका सत्रह सौ चौहत्तर भी लिखा मिलेगा, क्योंकि बच्चा सत्रह सौ तिहत्तर वाला जो आपका एक्ट था उसके बाद ये पोस्ट आपकी इनको मिली थी, ध्यान रखना। तो सत्रह सौ बहत्तर से लेकर सत्रह सौ पिचासी तक इसका टोटल टेनोर रहा है। आखिरी बंगाल का गवर्नर, ध्यान रखना, ठीक है, इसीलिए तो यहाँ पे सत्रह सौ बहत्तर लिखा है। आखिरी बंगाल का गवर्नर और पहला बंगाल का गवर्नर जनरल, ध्यान रखना। आखिरी गवर्नर, क्योंकि इससे पहले गवर्नर थी, पहला गवर्नर जनरल हो गया, है ना। इसी के टाइम पर आप ध्यान रखना, इसी के टाइम पर आपका पिट्स इंडिया एक्ट आया था सत्रह सौ चौरासी में, जिसके विरोध के कारण इसने क्या इस्तीफा दे दिया था, ये ब्रिटेन चला गया था, वहां पर इसमें महाभियोग चलाया गया था कुछ टाइम के लिए, फिर इसको निर्दोष साबित कर दिया गया था। तो आपसे सवाल ये भी पूछा जाता है कौन सा गवर्नर जनरल है जिस पर महाभियोग चलाया गया, ये चीज ध्यान रखना, वॉरेन हेस्टिंग, है ना। सत्रह सौ चौहत्तर में, इसी में बच्चा जो रेगुलेटिंग आपका एक्ट आया था सत्रह सौ चौहत्तर में, कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की जाती है, जिसकी पहली जज एलिजा एम्पे। अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसलिए मैंने इसको यहीं पे रख दिया, क्लास थोड़ी छोटी करने के लिए, है ना। उसके अलावा एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना बंगाल में इसकी इसी के शासनकाल में करवाई गई थी विलियम जोन्स के द्वारा। पहला इंग्लिश न्यूज़पेपर जो था बच्चा, पहला न्यूज़पेपर हिक्की का बंगाल गैजेट, जो मैं आपको हमेशा क्वेश्चन में कराती रहती हूँ, वो इसी के शासनकाल में आपका पब्लिश हुआ था। अगला क्वेश्चन, किस गवर्नर जनरल पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग चलाया गया? मैम आपका Warren Hastings, Anglo Nepal war इसी के शासनकाल में हुआ था, ध्यान रखेंगे। पवित्र ग्रंथ भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद का श्रेय किसे दिया जाता है? जो वॉरेन हेस्टिंग का आश्रय प्रदान था, यानी कि उसके शासनकाल में आपका चार्ल्स विल्किंसन को। भारतीय लोक सेवा का आयोग का प्रवर्तन किसे कहा जाता है? Indian Public Service Commission was implemented किसके शासनकाल में बच्चा? Most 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 important Lord Cornwallis, बहुत बहुत पूछा जाता है सिविल सेवा का जनक भारत में, ठीक है।
भारत में सिविल सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस, स्थायी बंदोबस्त लागू करने वाला ये था, ठीक है, जिसको बनाया बच्चा किसने था? सर जॉन शोर ने, है ना, लागू करने वाला ये था, लेकिन इसका सारा प्रारूप बनाने वाला आपका क्या था? सर जॉन शोर। और उसके अलावा सर्किट कोर्ट की स्थापना भी आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा ही की गई थी। आ, सर्किट कोर्ट, सॉरी बच्चा, ठीक है। बंगाल के शेर के उपनाम से आप किसको जानते हैं? बंगाल के शेर के उपनाम से बच्चा लॉर्ड वेलिजली को, है ना, किसको जाना जाता है? लॉर्ड वेलिजली को। इसके शासनकाल में क्या क्या हुआ बच्चा? सहायक संधि प्रणाली शुरू हुई थी, है ना। अब सहायक संधि को अपनाने वाला, है ना, सहायक संधि को अपनाने वाला पहला जो एक तरह से कहिए शासक था वो कौन था? वो हैदराबाद का शासक था। हैदराबाद ने सबसे पहले स्वीकार किया था। बसीन की संधि आपका पेशवा बाजीराव और अंग्रेजों के बीच में इसी के शासनकाल में हुई थी। चौथा एंग्लो मैसूर वॉर 1799 ना बच्चा, जब टीपू सुल्तान की आपकी डेथ हो जाती है, है ना, श्रीरंगपट्टनम की संधि वो चल रही होती है। आ, प्रेस पर प्रतिबंध इसी ने लगाया था, प्रेस को दोबारा लागू करने वाला नहीं, प्रेस पर प्रतिबंध इसने लगाया था और शिशु हत्या पर बैन इसी के शासनकाल में लगा था। डाक टिकटों का प्रचलन किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ है? तो डाक टिकटों का बच्चा Lord Dalhousie, most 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 important. Bharat में रेलवे शुरू करने वाला ये आपका एक गवर्नर जनरल था अठारह सौ तिरपन में, अगर आप सबको याद हो, है ना, अठारह सौ तिरपन में प्रिंटिंग प्रेस और डाक टिकटों का प्रचलन इसी के शासनकाल में शुरू हुआ। पहली जो रेलवे लाइन है वो Mumbai to Thane 34 kilometre, black beauty उसका नाम था, ये सारी चीजें आप लोग जानते हैं। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है इसी के शासनकाल में आया था, ध्यान रखना। सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाएगा, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है वो किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में आया था? ऑप्शन हमारा हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में, ठीक है। हड़प नीति सबको याद होगा ना, हड़प नीति, हालांकि वो वाला क्वेश्चन मैंने रखा नहीं है, उसके लिए माफी दे दीजिए। हड़प नीति इसी के शासनकाल में आई थी। भारत में पहली रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल के शासनकाल में बिछाई गई थी? क्योंकि बच्चा पोस्ट अब गवर्नर जनरल की हो चुकी है अठारह सौ तिरपन में डलहौजी पहली रेल, ये मैंने आपको बता दिया है। आगे चलो, लॉर्ड हेस्टिंग बच्चा आता है, ठीक है, लॉर्ड हेस्टिंग जिसका शासनकाल आपका गवर्नर जनरल्स में से एक, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। 1813 से 1823 का इसका शासनकाल होता है। इसके समय में मद्रास का गवर्नर, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, इसके समय में मद्रास के गवर्नर हेक्टर मुनरो ने, है ना, आप सबने सुना हुआ होगा नाम, रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है वो शुरू की थी। सबसे पहले रैयतवाड़ी व्यवस्था कहां पर शुरू की गई? मद्रास में, उसके बाद फिर आपका बंगाल में। कब की थी मैम? 1820 में की थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रैयतवाड़ी व्यवस्था में कि भैया पहले आपका अंग्रेजों और किसानों के बीच में एक तीसरे पार्टी हुआ करती थी, जमींदार, है ना, किसान जमींदार को, जमींदार उनका खा पी के बच्चा फिर उसको देते थे किसको, ईस्ट इंडिया कंपनी को या अंग्रेजों को। वो जमींदार वाली पोस्ट ही हटा दी, उसका रोल ही हटा दिया, अब सीधे किसानों के बीच और आपका अंग्रेजों के बीच आपका क्या होने लगा, एक तरह से जो टैक्स वाला सिस्टम था वो सीधे आपका आने लगा। तो ये रैयतवाड़ी सिस्टम, जमींदार का रोल ही आपका खत्म हो गया वॉरेन हेस्टिंग के टाइम पर, यह चीज ध्यान रखना, ठीक है। वॉरेन हेस्टिंग नहीं, सॉरी लॉर्ड हेस्टिंग, ध्यान रखना, वॉरेन हेस्टिंग नहीं, वो 1772 में था, ये बहुत टाइम आगे आ गया है।
लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम पर। बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल बच्चा आपका कौन था? तो बंगाल का अंतिम governor general Lord William Bentinck था। बताया था ना, पहले आपका क्या था? पहले बंगाल का गवर्नर, फिर बंगाल का गवर्नर जनरल, उसके बाद उसको भी हटा देंगे और उसी पोस्ट को क्या बना देंगे? भारत का गवर्नर जनरल बता देंगे। और भारत का गवर्नर सबसे पहला आप कहेंगे मैम लॉर्ड विलियम बेंटिक ही हो जाएगा। भारत का पहला गवर्नर जनरल आपका बेंटिक 1828 से 1835 तक का, क्योंकि 1833 का जो चार्टर एक्ट आया था उससे इसी पोस्ट को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था, है ना। ये सारी चीजें मैंने आप आराम से पीडीएफ को देखना, बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी। अच्छा, इसके टाइम में क्या हुआ है मैम? सती प्रथा का बैन राजा राम मोहन राय के एक तरह से कहिए आपके प्रयासों के कारण, है ना बच्चा। राजा राम मोहन राय बहुत पूछा जाता है, राजा राम मोहन रॉय के प्रयासों के कारण इसी के शासनकाल में सती प्रथा का अंत हुआ, ठगी प्रथा का अंत हुआ। इनका काल, इनके काल में कोई वॉर नहीं हुई है बच्चा ऐसे कोई खास, ठीक है। तो इनके काल को शांति का काल कहा जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया कि किसके काल को पीस का काल, ठीक है, पीस टेन्योर बोला गया है, तो ये वही है विलियम बेंटिक। अंग्रेजी शिक्षा को ध्यान सुनना, अंग्रेजी शिक्षा को भारत की उच्च शिक्षा में माध्यम जो है वो इन्हीं इन इन्होंने ही बनाया था, है ना। चलो आगे देखो, किस, अच्छा ये वायसराय का आ गया, माफ करना बच्चा, किस वायसराय की हत्या उसके काल में हुई थी? लॉर्ड मेयो। एक दिन मैंने आपको क्वेश्चन करवाया था, कहाँ हुई थी मैम? पोर्ट ब्लेयर, यानी कि आपका अंडमान निकोबार में, है ना। अंडमान निकोबार में काफी घुमक्कड़ था ये। किसने की थी? सवाल ऑफ द डे मैंने तुमसे पूछा था, जल्दी से बताना कॉमेंट करके कि किसने की थी, किसने चाकू गोपा था <laughs> इसके गर्दन पे। चलो, किसे भारत के स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट बच्चा, जो हमारे आर्टिकल 40 के अंदर पहले हुआ करता था, फिर 73 के बाद आपका कानून बना, यानी कि पंचायती राज स्थानीय स्वशासन की बात हो रही है, तो लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा गया है। पिंडारियों का दमन करने वाला लॉर्ड हेस्टिंग, बच्चा ध्यान रखना, पिंडारियों का दमन करने वाला लॉर्ड हेस्टिंग था। स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल, ये मैंने जानबूझ के रखा है, स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल, देखो आपका आजादी तक बच्चा क्या था आपका वायसराय हुआ करते थे, उसके बाद जब भारत आजाद हो गया तो इसी पोस्ट को फिर से गवर्नर जनरल आपका बना दिया, गवर्नर जनरल बना दिया। फिर आपका जो आपका जब तक संविधान लागू हुआ फिर इस पोस्ट को बिल्कुल अबोलिश कर दिया गया। तो लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन जो था वो पहला गवर्नर जनरल था। और अगर भारतीय की बात करेंगे हम, जो हमने सबसे पहले अपनी इमेज पे देखा है आज, तो वो क्या हो जाएंगे? सी राजगोपालचारी, ठीक है, सी राजगोपालचारी हमारे पहले भारतीय भारत के इंडिपेंडेंस के बाद गवर्नर जनरल बने हैं। लॉर्ड क्लाइव को उम्र की उपाधि किसने दी थी? लॉर्ड क्लाइव को बच्चा आलमगीर ने दी थी। ब्लैक होल की घटना का वर्णन बंगाल के किस गवर्नर ने किया है? होलवेल ने किया है।
बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का गवर्नर कौन था? बक्सर का युद्ध कब हुआ था मैम? सत्रह में हुआ था, सुजाउद्दौला, ठीक है। उसके अलावा आपका इसमें कौन पार्टिसिपेट और था इनकी तरफ से? तो आप कहेंगे मैम इसमें आपका जो मुगल काल में जो दिल्ली का उस टाइम पे शासक था वो भी आपका इसी के साथ था। तो सुजाउद्दौला और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हेनरी वेसिंगटन के बीच में हुआ था 1760 1765 के बीच में इनका टेनोर रहा है। ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है। आगे रिंग फेंस की नीति का संबंध किस गवर्नर जनरल से है? फेंसिंग करना बच्चा, ठीक है, अपनी सीमाओं को एक तरह से कहना, एक तरह से कहिए कि प्रोटेक्ट करना है ना। फेंसिंग जैसे भारत और पाकिस्तान की सीमा पर है आपकी, म्यांमार की तरफ हो रही है आजकल, तो आपका रिंग फेंसिंग की नीति का संबंध किससे है? वॉरेन हेस्टिंग से है। आगे वॉरेन हेस्टिंग ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, राजस्व बोर्ड का गठन आपका कब किया था मैम? सत्रह सौ बहत्तर में किया था। कलकत्ता में स्थापित सुप्रीम कोर्ट के पहले न्यायाधीश जो थे बच्चा एलिजा एम्पे, अभी अभी मैंने बताया है। किसने कहा था कि मेरा मूल्यांकन मेरे कार्यों से करना, शब्दों से मत करना? लॉर्ड रिपन ने, ठीक है, लॉर्ड रिपन ने कहा था। तो मेरा मूल्यांकन मेरे कार्यों से करना, शब्दों से नहीं, जो कि एक सच्ची बात भी है। तो लॉर्ड रिपन ने ये कहा था। और थैंक यू सो मच बच्चा, इसका ज्यादा लंबी नहीं बनाते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैंने गवर्नर से यहाँ पे रखे हैं, कोई छूट भी जाएगा ना टेंशन मत लेना। पार्ट टू जो वायसराय वाला होगा मैं और ज्यादा देख के मतलब सर्च करके आपके लिए लेकर आऊंगी। आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना, क्योंकि मैं पर्सनली आपका रिप्लाई करती हूँ। वो Namu Chaudhary three eight double one वाला हम ही है प्राणी <laughs> है ना। तो वायसराय पार्ट टू आपका आएगा जिसमें हम और ज्यादा इलेबोरेट करके इन चीजों को पढ़ेंगे। उम्मीद है आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, आपके सारे क्वेश्चन यहाँ से ऑलमोस्ट कवर हो जाएंगे। मिलते हैं पार्ट टू में, और इतना ज्यादा प्यार देने के लिए बच्चा thank you, thank you, thank you so much. बस आपका साथ ऐसे ही बना रहे और आप जल्दी से सफल हो जाए। Thank you so much.